हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका दोस्त महेंद्र सिंह स्वागत करता हूं दोस्तों Mukesh mahendra education channel पर। और आज हम देखने वाले हैं पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर नंबर टू है दोस्तों, दो ध्रुवीयता का अंत। इसके देखने जा रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिएगा ये जो चैप्टर है ये आपके छः नंबर का चैप्टर है। कितने नंबर का चैप्टर है दोस्तों? छः नंबर का चैप्टर है। और कल हमने देखा था शीत युद्ध का दौर, वो भी चैप्टर दोस्तों छः नंबर का था। तो जिन्होंने दोस्तों पहला चैप्टर नहीं देखा है तो पहला चैप्टर जरूर देखें दोस्तों। और जो मैंने बताए हैं, जो एक्स्ट्रा फैक्ट बोले हैं साथ साथ में, और जो दे रखे थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, बिल्कुल उन्हीं में से आएंगे दोस्तों, आपको अच्छे से याद करना है। और आज हमारा चैप्टर नंबर टू है दोस्तों, दो ध्रुवीयता का अंत, और इसमें भी दे रखे प्रमुख इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। और जो दोस्त अभी चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बिल्कुल आपको लाइव चैट में कमेंट करते हुए चलना है। सभी को वेरी वेरी गुड इवनिंग, ठीक है। बिल्कुल एक बार सभी क्लास को शेयर कर दिएगा, है ना, सभी अपने अपने दोस्तों के बीच शेयर करिएगा। चलो तो आज हम दो ध्रुवीयता के अंदर इस चैप्टर को देखते हैं और इसके भी प्रमुख इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। चलो तो ये चैप्टर है दोस्तों, तो इसमें देखते हैं सबसे पहले यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन यहाँ पर आपको दे रखा है वो दे रखा है कि सोवियत संघ का गठन कितने गणराज्यों को मिलाकर किया गया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले हम वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखते हैं। तो सोवियत संघ का गठन कितने गणराज्यों को मिलाकर किया गया था? बारह गणराज्य, तेरह गणराज्य, पंद्रह गणराज्य, सोलह गणराज्य। अब आपको लाइव चैट में करना है दोस्तों इसका आंसर, ठीक है। तो बिल्कुल आप सभी कर रहे हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह गणराज्य, ठीक है। पंद्रह गणराज्य को मिलाकर दोस्तों सोवियत संघ का गठन किया गया था, ठीक है। और आपको पूछा जाए कि सोवियत संघ का गठन पंद्रह गणराज्यों को मिलाकर किया गया, और सोवियत संघ का पतन पूछा जा सकता है कि सोवियत संघ का पतन कब हुआ, तो सोवियत संघ का पतन हो जाता है दोस्तों 25 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को। ध्यान रखना 25 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को सोवियत संघ का पतन हो जाता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो सोवियत संघ पंद्रह गणराज्यों को मिलाकर बनाया गया था, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है वो राइट हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है आपके सामने दूसरा क्वेश्चन वो ये दे रखा है कि सोवियत प्रणाली में नौकरशाही का शिकंजा कसता चला गया। नौकरशाही से आपका क्या अभिप्राय है? क्या नेता वर्ग है, क्या जनता है, क्या प्रशासनिक वर्ग है या सैन्य वर्ग है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा प्रशासनिक वर्ग, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना, प्रशासनिक वर्ग हो जाएगा इसका। इसके बाद देखिएगा तीसरा क्वेश्चन है आपके सामने कि पंद्रह गणराज्यों पर किस राज्य का प्रभुत्व था? पोलैंड, चेकोस्लोवाकिया, रूस या बेलारूस? तो आप सभी को पता हो जाएगा रूस हो जाएगा, ठीक है, रूस हो जाएगा इसका राइट आंसर। देखिएगा आपको पूछा जा सकता है कि जो रूस है, आपको पूछा जाए कि रूसी क्रांति कब हुई थी, रूसी क्रांति, रूसी क्रांति कब हुई थी? तो रूसी क्रांति हुई थी 1917 में। कब हुई थी? 1917 में रूसी क्रांति हुई थी। और आपको पूछा जाए कि रूस की मुद्रा का नाम क्या है, तो रूस की मुद्रा का नाम है रूबल, ठीक है, रूस की मुद्रा का नाम क्या है? रूबल। और आपको पूछा जाए कि रूस के संसद का क्या नाम है, तो रूस के संसद का नाम है ड्यूमा। रूस के संसद का क्या नाम है दोस्तों? ड्यूमा।
रूसी मुद्रा का नाम रूबल है, भारतीय मुद्रा का नाम रुपया है, अमेरिका मुद्रा का नाम डॉलर है, यूरोपीय संघ की मुद्रा का नाम यूरो है। तो इस तरीके से ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, यहाँ पर एक नंबर वाला क्वेश्चन जरूर बन सकता है। मैं जो एक्स्ट्रा फैक्ट बोल रहा हूँ और जो इसमें दे रखे हैं उनको अच्छे से याद करने हैं दोस्तों, बिल्कुल प्रश्न यही से बनने वाले हैं, ठीक है। बिल्कुल सभी का स्वागत है, एक बार सभी क्लास को शेयर कर दीजिएगा। इसके बाद देखिएगा चौथा क्वेश्चन है आपके सामने कि सोवियत संघ ने किस देश में उन्नीस सौ उन्यासी में हस्तक्षेप किया था? अफगानिस्तान में या पाकिस्तान में या कजाकिस्तान में या तुर्कमेनिस्तान में? तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों अफगानिस्तान। सोवियत संघ ने दोस्तों उन्नीस सौ उन्यासी से लगाकर उन्नीस सौ नवासी तक दोस्तों अफगानिस्तान में हस्तक्षेप किया था, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला दे रखा है कि किस दशक के अंतिम वर्षों में सोवियत प्रणाली लड़खड़ा गई थी? 1970 के दशक में, 1980 के दशक में, 1990 के दशक में और 1960 के दशक में। तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों 1980 के दशक में दोस्तों सोवियत संघ जो प्रणाली थी ये इसकी जो यानी लड़खड़ा गई, यानी कि पतन शुरू हो गया इसका, ठीक है। 1980 के दशक का मतलब क्या हो गया? 1980 और 1990 के बीच का समय, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पता है उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का बिल्कुल ही पतन हो जाता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 1980 के दशक में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन आपको पूछा है कि शांतिपूर्ण से अस्तित्व की नीति का संबंध किस सोवियत राष्ट्रपति से है? क्या लेनिन से है, क्या स्टालिन से है, क्या खुश्चेव से है या ब्रेजनेव से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों निकिता खुश्चेव से है, ठीक है। शांतिपूर्ण से अस्तित्व की नीति का संबंध किस सोवियत राष्ट्रपति से है? तो निकिता खुश्चेव से है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला दे रखा है कि मिखाइल गोर्बाचेव सोवियत संघ की कम्युनिस्ट पार्टी का महासचिव कब बने थे? मिखाइल गोर्बाचेव सोवियत संघ के अंतिम ये प्रमुख नेता थे मिखाइल गोर्बाचेव। ये सोवियत संघ के महासचिव कब बने थे? तो ये बने थे दोस्तों 1970 में, 1980 में, 1985 में या 1990 में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ पिचासी में दोस्तों मिखाइल गोर्बाचेव जो है वो सोवियत संघ के महासचिव बने थे। मिखाइल गोर्बाचेव ने दोस्तों सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए इन्होंने लोकतांत्रिकरण की नीति अपनाई। किसकी नीति अपनाई? लोकतांत्रिकरण की। लोकतांत्रिकरण की नीति अपनाई, लेकिन ये नीति ज्यादा कामयाब नहीं हो पाई और अंत में सोवियत संघ का पतन हो जाता है 25 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को। तो ये सब क्वेश्चन जो है वो आपको याद करने हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो देखिएगा अगला क्वेश्चन। अगला आठवां दे रखा है कि गोर्बाचेव का तख्ता पलटने में किसकी भूमिका अहम थी? ब्रेजनेव की, खुश्चेव की, व्लादिमीर पुतिन की या बोरिस येल्त्सिन की? तो राइट आंसर हो जाएगा बोरिस येल्त्सिन की। आपको पता होगा दोस्तों गोर्बाचेव जो है वो सोवियत संघ के प्रमुख अंतिम नेता थे, ठीक है, और इनका पतन होता है 25 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को। इक्यानवे को होता है दोस्तों। बोरिस येल्त्सिन क्या करता है? रूस और यूक्रेन, ठीक है, रूस, यूक्रेन और बेलारूस, इन रूस, यूक्रेन और बेलारूस, इनके आधार पर सोवियत संघ के पतन की घोषणा कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये ध्यान रखना, इसका राइट आंसर हो जाएगा बोरिस येल्त्सिन। इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रहती है गोर्बाचेव का तख्ता पलट करने में, ठीक है, बिल्कुल। चलो आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि उन्नीस सौ इक्यानवे में येल्त्सिन के नेतृत्व में तीन बड़े राज्यों ने सोवियत संघ के नियंत्रण से स्वतंत्रता की घोषणा की थी, वे कौन से विकल्प असंगत हैं? रूस ये तो था दोस्तों, सोवियत संघ के पतन की घोषणा करने में ये पहला राज्य था रूस। और सोवियत संघ का जब पतन हो जाता है तो उत्तराधिकारी राज्य कौन सा बनता है, ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि जब सोवियत संघ का पतन हो जाता है 25 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को, तो उसका उत्तराधिकारी राज्य कौन सा बनता है, तो रूस बनता है। तो रूस तो ये तो था, बेलारूस ये भी था, यूक्रेन ये भी था, लेकिन एस्टोनिया नहीं था। आपको पता होगा एस्टोनिया है, ठीक है, एस्टोनिया है, इसके अलावा लताविया है, एस्टोनिया, लताविया, लिथुआनिया है, ये सब जो तीनों ये बाल्टिक गणराज्य हैं, एस्टोनिया, लताविया, लिथुआनिया, ये कौन से गणराज्य हैं? बाल्टिक गणराज्य हैं। और ये बाल्टिक गणराज्य नाटो में कब शामिल होते हैं? अमेरिका के सैन्य संगठन में 2004 में शामिल हो जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये प्रमुख एक्स्ट्रा फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा एस्टोनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि हंगरी के जन आंदोलन को दबाने में सोवियत संघ के किस नेता की महत्वपूर्ण भूमिका रही है? तो यहाँ पर निकिता खुश्चेव की महत्वपूर्ण भूमिका रही है, यानी इसका ए राइट हो जाएगा, ठीक है। अगर रिक्त स्थान की हमें पूर्ति करनी है कि सोवियत राजनीतिक प्रणाली खालिस्तान विचारधारा पर आधारित थी, तो दोस्तों ये साम्यवादी विचारधारा पर आधारित थी, ठीक है। इसी प्रकार से अगला दे रखा है कि पूंजीवादी, यहाँ पर अमेरिका पार्टी का सोवियत राजनीतिक व्यवस्था पर दबदबा, खालिस्तान पार्टी का सोवियत राजनीतिक व्यवस्था पर दबदबा था, तो यहाँ पर कम्युनिस्ट पार्टी का दबदबा था। सोवियत राजनीतिक प्रणाली में दोस्तों साम्यवादी विचारधारा थी, और यहाँ पर अगर होता कि अमेरिकी प्रणाली पर खालिस्तान विचारधारा थी तो पूंजीवादी विचारधारा अमेरिका की थी, साम्यवादी विचारधारा सोवियत संघ की थी, ठीक है। तो ये प्रमुख कुछ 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 क्वेश्चन है वो आपको याद करने हैं। और यहाँ पर दे रखा है कि खालिस्तान ने उन्नीस सौ पचासी में सोवियत संघ में सुधारों की शुरुआत की गई थी, तो गोर्बाचेव ने क्या है कि सुधारों की प्रक्रिया लागू की सोवियत संघ में, लेकिन नीति कामयाब नहीं हो पाई। सो गोर्बाचेव ने जैसे लोकतंत्रीकरण की नीति अपनाई थी, ठीक है, लेकिन वो ज़्यादा देर तक चली नहीं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि खालिस्तान का गिरना शीत युद्ध के अंत का प्रतीक था, तो बर्लिन की दीवार का गिरना जो है वो शीत युद्ध, शीत युद्ध के अंत का प्रतीक था। बर्लिन की जो दीवार है वो पूंजीवादी दुनिया और साम्यवादी दुनिया के बीच विभाजन का प्रतीक थी। बर्लिन की दीवार का निर्माण होता है उन्नीस सौ इकसठ में, गिराई जाती है उन्नीस सौ नवासी में, इसकी लंबाई है एक सौ पचास किलोमीटर। तो इस तरीके से ये प्रमुख एक्स्ट्रा फैक्ट आपको याद करने हैं। अगला दे रखा है कि फरवरी 1990 में गोर्बाचेव ने सोवियत संसद ड्यूमा के चुनाव के लिए खालिस्तान राजनीति की शुरुआत की। यहाँ पर देखिए खालिस्तान में आपको बढ़ना है बहुदलीय, बहुदलीय राजनीति की शुरुआत की थी और सोवियत कम्युनिस्ट पार्टी को एकाधिकार सोवियत सत्ता पर समाप्त हुआ था, एकाधिकार सोवियत सत्ता पर समाप्त हुआ था।
इस तरीके से ये प्रमुख ध्यान रखना है। अगला देखिएगा कि मार्च 1990 में खालिस्तान स्वतंत्रता की घोषणा करने वाला प्रथम सोवियत गणराज्य बना था, तो वो बना था लिथुआनिया, ठीक है। इसके बाद सोवियत संघ के विघटन के बाद के समय में पूर्ववर्ती गणराज्यों के बीच एकमात्र परमाणु शक्ति संपन्न देश का दर्जा रूस को मिला था। तो ये प्रमुख आपको ध्यान रखना, ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। अब देखते हैं प्रमुख आगे क्वेश्चन देखिएगा। आगे जो क्वेश्चन दे रखा है वो ये दे रखा है कि जो आश्चर्यजनक तौर पर खालिस्तान गणराज्यों ने गणराज्यों ने अपने लिए स्वतंत्रता की मांग नहीं की, वे सोवियत संघ के साथ ही रहना चाहते थे, तो मध्य एशिया के प्रमुख देश थे। नवा दे रखा है कि भाई सन उन्नीस सौ इक्यानवे के दिसंबर के खालिस्तान के नेतृत्व में सोवियत सोवियत के तीन बड़े गणराज्य रूस, यूक्रेन, बेलारूस ने सोवियत संघ की समाप्ति की घोषणा कर दी, तो बोरिस येल्त्सिन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ये तो हो जाएगा जोसेफ स्टालिन, ठीक है, कि लेनिन के पश्चात खालिस्तान ने सोवियत संघ के राष्ट्रपति को पद संभाला था, तो जोसेफ स्टालिन ने संभाला था। 1917 में रूस के बोल्शेविक क्रांति के पश्चात व्लादिमीर लेनिन ने रूस की सत्ता को संभाला था। तो ये प्रमुख देखिएगा, ये क्वेश्चन दे रखे हैं यहाँ पर आपके सामने। और अब अति लघुत्तरात्मक क्वेश्चन शुरू होते हैं, वो आपको इस तरीके से याद करने हैं। चेकोस्लोवाकिया के जन आंदोलन के कुचलने में किस सोवियत संघ के नेता की भूमिका थी। अब एक एक नंबर वाले क्वेश्चन ये आप देख सकते हैं, और ये क्वेश्चन तो प्रमुख आपको नोट करने ही है, ठीक है, इस तरीके से आप देख सकते हैं, ठीक है, ये आपको नजर आ रहे हैं। सोवियत संघ की सत्ता शक्ति के केंद्रीकरण के आधार पर किस प्रकार की किस प्रकार की थी, सोवियत संघ की सत्ता शक्ति के केंद्रीकरण के आधार पर किस प्रकार की थी, तो सोवियत राज व्यवस्था केंद्रीकृत थी जिसमें सारी शक्ति केंद्रीय शासन कम्युनिस्ट पार्टी में नहीं थी, ठीक है। ग्लासनोस्त का अर्थ स्पष्ट कीजिए, तो ग्लासनोस्त का रूसी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है खुलापन यानी पारदर्शिता, ठीक है। पेरेस्ट्रोइका का अर्थ स्पष्ट कीजिए, ये भी पूछा जा सकता है। और ये देख सकते हैं बाल्टिक देशों के नाम नाम से किन देशों को जाना जाता है, तो ये ले, लिथुआनिया लिथुआनिया है, एस्टोनिया है, लेटविया है, ये हो गए, ठीक है। समाजवादी अर्थव्यवस्था से आप क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन भी देख सकते हैं। इसके अलावा आगे यहाँ पर जो दे रखा है वो ये दे रखा है कि जैसे इसमें देखते हैं दूसरी दुनिया किसे कहा जाता है, ठीक है, ये तो कल भी देखे थे, ये प्रमुख क्वेश्चन आप देख सकते हैं। प्रथम दुनिया किसे कहा जाता है, बिल्कुल सरल से क्वेश्चन है। 1917 की साम्यवादी क्रांति कहाँ तथा किसके नेतृत्व में की गई थी, तो ये साम्यवादी क्रांति 1917 में जो है ये व्लादिमीर लेनिन के नेतृत्व में की गई थी, आप देख सकते हैं। और ये बारहवां क्वेश्चन आ गया कि सोवियत संघ पंद्रह गणराज्यों को मिलाकर बनाया गया था, ठीक है, और रूस का प्रभुत्व सभी राज्यों में था। शोक थेरेपी का अर्थ क्या है ये भी देखा था कल। सो सोवियत संघ के विघटन के समय सोवियत संघ के राष्ट्रपति कौन था, तो इस तरीके से ये प्रमुख क्वेश्चन आप देख सकते हैं। और यूएसएसआर का पूरा नाम क्या है इसमें ये दे रखे हैं। और बड़े नंबर के अंदर दोस्तों इस चैप्टर में से यही प्रश्न पूछा जाएगा बड़े नंबरों के अंदर, ठीक है। बड़े नंबर में ये प्रश्न पूछे जाएंगे कि भाई जैसे सोवियत संघ जो टूट गया था, सोवियत संघ का पतन हो गया, तो सोवियत संघ के पतन के पीछे कारण क्या है, सोवियत संघ के पतन के कारण बताओ, सोवियत संघ के पतन के कारण बताओ, ये तो ये प्रश्न आएगा। या फिर पूछा जाएगा कि सोवियत संघ की प्रमुख विशेषता ही बताइएगा, सोवियत संघ के पतन के कारण बताओ, सोवियत संघ की विशेषता ही बताओ, ठीक है।
या फिर आपको पूछा जाएगा कि शोक थेरेपी के क्या परिणाम निकले, शोक थेरेपी के परिणाम क्या निकले, ठीक है, शोक थेरेपी के प्रमुख परिणाम बताओ। ये बड़े नंबर के अंदर से भी इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाएंगे, शोक थेरेपी के परिणाम बताओ, शोक थेरेपी क्या है, ठीक है, ये भी देखेंगे आगे प्रमुख क्वेश्चन दे रखे हैं यहाँ पर आपके सामने, ठीक है। तो ये इस तरीके से हैं। अब देखिएगा सोवियत प्रणाली की कुछ दो विशेषताएं लिखी गई, ये विशेषता में आ गई है। यहाँ पर देखो स्पष्ट तरीके सही नहीं दे रखा है, मेरे नोट्स आप अच्छे से देख लेना दोस्तों, मेरे नोट्स में पॉइंट बाई पॉइंट लिख रखे हैं, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये प्रमुख क्वेश्चन थे। शोक थेरेपी अर्थ बता दो, इसके दुष्परिणाम लिखिएगा, तो इसी तरीके से ये आएंगे दोस्तों, देख सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों इस चैप्टर की यदि मैं पूरी बात करूं, अपना जो चैप्टर है दूसरा चैप्टर अध्याय दो, दो ध्रुवीयता का अंत, चैप्टर का नाम क्या है, अध्याय दो, दो ध्रुवीयता का अंत, ठीक है, दो ध्रुवीयता का अंत। ये जो चैप्टर है दोस्तों ये आपके छः नंबर का है। इसमें क्या क्या प्रश्न पूछे जाएंगे वो देखिएगा। इसमें पहला प्रश्न तो ये बन सकता है कि सोवियत प्रणाली जो है वो क्या थी, सोवियत प्रणाली क्या थी, ठीक है, ये प्रश्न बन सकता है। या फिर इसी में पूछा जा सकता है बर्लिन की दीवार से संबंधित, बर्लिन की दीवार क्या है, कब बनी, कब गिराई गई, ये पूछा जा सकता है। ये प्रमुख आपको ध्यान रखना। इसके अलावा तीसरा प्रश्न ये पूछा जा सकता है बड़े नंबरों के अंदर कि सोवियत संघ की प्रमुख विशेषताएं कौन कौन सी है, ठीक है, सोवियत संघ की प्रमुख विशेषताएं कौन कौन सी है, सोवियत संघ की विशेषता आपको पूछी जा सकती है। इसके अलावा यदि मैं आगे और बात करता हूँ तो जैसे मिखाइल गोर्बाचेव के बारे में पूछा जा सकता है, सोवियत संघ की विघटन की घोषणा कब की गई थी, और सोवियत संघ का विघटन हो गया तो उसके प्रमुख परिणाम, विघटन के प्रमुख कारण क्या थे, ठीक है, सोवियत संघ के विघटन के प्रमुख कारण बताओ, सोवियत संघ के विघटन के प्रमुख क्या बताओ, कारण बताओ, तो कारण भी आपको पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा सोवियत संघ के विघटन के प्रमुख परिणाम बताओ, आपको परिणाम भी पूछे जा सकते हैं। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे बिल्कुल आसान आसान से, ठीक है। या फिर इसमें और आपको ये पूछा जा सकता है, आगे यदि मैं बात करता हूँ तो शोक थेरेपी से रिलेटेड पूछा जा सकता है, जो शोक थेरेपी है ये शोक थेरेपी है क्या, ठीक है, ये पूछा जाएगा कि शोक थेरेपी किसे कहते हैं, शोक थेरेपी से आप क्या समझते हैं, शोक थेरेपी का अर्थ बताते हुए बताओ आप शोक थेरेपी के तहत क्या क्या बदलाव किए गए थे, शोक थेरेपी के तहत क्या क्या वजह से अब सभी देशों को पूंजीवाद अपनाना था, निजी स्वामित्व को महत्व बढ़ने लगा था, राज्य की संपदा का निजीकरण होने लगा था, खेती का तरीका बदलने लगा था, व्यापार से विकास होगा ऐसा मान, माना जा रहा था। ये प्रमुख शोक थेरेपी के तहत क्या किए गए थे, बदलाव किए गए थे। तो शोक थेरेपी के तहत बदलाव प्रमुख पूछे जा सकते हैं। और शोक थेरेपी को अपनाने से, ठीक है, शोक थेरेपी जैसे, या फिर आपको पूछा जाए शोक थेरेपी को अपना लिया तो उसके प्रमुख परिणाम क्या निकले, शोक थेरेपी के प्रमुख परिणाम क्या निकले, तो परिणाम भी आपको पूछे जा सकते हैं, ठीक है। और आपको ये भी पूछा जा सकता है कि जैसे भारत और सोवियत संघ, ठीक है, भारत और सोवियत संघ के बीच संबंध बताओ, भारत और सोवियत संघ, भारत और सोवियत संघ के बीच प्रमुख संबंध बताओ, तो इनके बीच संबंध पूछे जा सकते हैं। यही आने वाले दोस्तों, अगर आपको इस चैप्टर को अच्छे से समझा है तो। चलो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो समय समय पर मिलती रहे। चलो तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।